तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं चेप्टर का नाम क्या है हमारा Retirement of Partner सबसे पहले तो हमें चेप्टर का नाम को समझ लेना चाहिए कि इस कॉंसेप्ट में क्या होने वाला है और इस स्लेवस में तीन चेप्टर आपस में connected है नाम अगर हम समझे तो मान लेते हैं जैसे कि X, Y और Z तीन पार्टनर है और तीन से ज़्यादा भी हो सकता है पार्टनर हमारा तो X, Y, Z तीन पार्टनर है तीन पार्टनर के हिसाब से अगर देखा जाए हमारा यहाँ पे तो इसमें से कोई भी एक पार्टनर अपने इच्छा के अनुसार वो बोलता ही कि मैं फर्म को छोड़ के जाना चाहता हूँ अब सर ये फर्म को छोड़ के क्यों जाएगा many reasons हैं क्या क्या reasons हो सकते हैं number one loss चल रहा है तो कोई partner सोच रहा है क्यों रहूँगा मैं फर्म के अंदर अगर loss चल रहा है इंडिया से पर्मानेंटली बाहर ही चला गया उसको या दूसरा काम उसने स्टार्ट कर लिया तो many reasons है तो इसके अंदर एक partner ना अपनी इच्छा से चला जाएगा बोलेगा मैं जाना चाहता हूँ particular तो इसको क्या बोलेंगे हम जब अपनी इच्छा से जा रहा है वो तो retirement इससे क्या बोलेंगे हम retirement retirement का मतलब है कोई भी partner जितने भी पुराने partner थे उसमें से एक partner business को छोड़के जाना चाहता है इस concept को बोला जाता है हमारा retirement लेकिन सेम दूसरा क्या होता कि अगर हमारा ये partner मान लेते हैं चला जाता है firm छोड़के without any intimation यानि ये जब चला गया firm छोड़के तो एक ही reason होता है without any intimation का वो है death death के case में अगर वो जाता है firm को छोड़के तो उस concept को बोलते है death तो इसका मतलब हमारा एक chapter तो death भी है और एक chapter retirement भी है दो chapter हो गए ना उसके बाद बिचारे बच गए दो partner इन दोनों partner ने decide किया यार दो एक partner चलाई गया हम दोनों भी कितना business करेंगे चलो इस business को क्या कर दिया जाए बंद कर देते हैं कोई चलाने के वशक्ता नहीं है तो इन दोनों ने जब decide किया ना कि हम बंद कर देंगे तो पता है उसे क्या बोलते है desolation उसे बोलते है desolation यही तीन chapter है जो कि हमें connected है यह दोनों तो बिल्कुल connected है इसमें तो कोई चिंता ही नहीं अगर आपको यह अच्छे से आ गया तो definitely यह भी आ जाएगा ठीक है ना बल्कि मैं कहूंगा death का और वैसे तो सारे ही chapter easy है लेकिन death का chapter ना बहुत आसान है एकदम आसान chapter रहेगा death में तो balance sheet भी नहीं है सिर्फ किस में है retirement में अब बात करते है desolation desolation देखो firm को बंद करना यह बिल्कुल अलग concept हो जाएगा क्यूंकि देखो firm बंद हो रहा है तो balance sheet तो बनेगा नहीं है ना क्यूंकि आप balance sheet तब बना रहे हो तब जब आपको क्या करना है कि business को start करना है business को grow करना है और आपने decide कर लिया कि business को बंदी करना है with intimation के साथ उसे बोलते हैं retirement of partner तो आप मुझे एक छोटी सी बात बताना जब ये जाएगा तो इतना सरीफ तो होगा नहीं ये कि ये चुपचाप निकल जाए कि आया होगा तो ये दोनों भी इतने सरीफ नहीं थे कि चुपचाप इसे बुला ले जब ये आया होगा तो इसने बहुत टॉर्चर किया था जएड को पता है बुला तू अपने साथ घर से पहले capital लेके आ अपने साथ goodwill लेके आ ये दोनों चीजे मंगवाया था तब इसे कहीं न कहीं इसके अंदर entry दिया होगा कहीं जाके सेम जब ये जाएगा न तो अब इसकी बारी है कि ये इन दोनों को torture करेगा कि मेरा capital वापस दे और मेरा जो goodwill है वो भी वापस दे तब मैं जाऊंगा यहां से तो ये अपना capital भी वापस लेगा और goodwill भी इसका मतलब बचे हुए partner को कुछ तो payment करना पड़ेगा इसको है ना क्या बिना payment के चला जाएगा वो नहीं कुछ तो payment करना पड़ेगा जो भी payment करना पड़ेगा या तो in the terms वो उसी time बोलेगा ले भाई तू अपना पैसा ले और दफाओ जाए यहां से एक तो यह हो सकता है दूसरा क्या हो सकता है बताओ कि बोले रुक जाओ दे देंगे इतनी जल्दी नहीं है हमारे पास पैसे नहीं है तुम अभी जात हो रहे है और दे देंगे बाद में तो एक तो हो सकता है कि इसको payment कर दें instant cash ले और यहां से चला जाओ दूसरा बोले बाद में देंगे तो क्या हो जाएगा पता है loan हो जाएगा ना कि अब जा रहे हो तो चले जाओ ठीक है हिसाब किताब कर देते हैं आपको 2 लाक रुपे देने आई एगरी 2 लाक पर दे देंगे जब बोला गया दे देंगे तो इसका मतलब क्या हुआ बताओ loan ही हो गया ना तो यहां concept देख रहे हैं retirement के case में हमें किस चीज की accounting करनी है हमें सरफ 12th standard में हम क्यों पढ़ते है accounts कि जो happening हो रहा है organization में उसकी accounting करना सीखे अब happening क्या हुआ एक partner जा रहा है भाई अब एक partner जा रहा है तो वो क्या बोलेगा मेरा क्या दे goodwill दे मेरा capital तो goodwill भी निकालना पड़ेगा capital भी निकालना पड़ेगा उसके बाद बचा हुआ partner क्या यहां पर कहता है कि भाई मैं तेरे capital को अभी दे दूँगा या फिर बाद बे दूँगा तो जब बाद में दे गा तो क्या treatment होगा और अभी दे दे गा तो क्या treatment होगा 3-4 treatment यह है अब एक बात आप मुद्दे की सोचना के मान लो के हमारा अगर 1 is to 1 का ratio रहा होता ध्यान से सुनना अगर मान लो 1 is to 1 is to 1 का ratio रहा होता और कमाई होती इसकी कितने हजार रुपे 90,000 मैं इतना तो मानी सकता हूँ नहीं कि 1 is true 1 रेशो में 90,000 को आप आराम से बांट सकते हो तो इसका मतलब X के खाते में Y के खाते में और Z के खाते में पहले कितना बाटा करते थे 30,000 और 30,000 इसमें तो किसी को दिक्कत होना ही नहीं चाहिए कि simple सी बात है सर 30,000-30,000 रुपे बाटा करते थे बड़ी simple सी बात है जब भई ये 30,000-30,000 रुपे बाटा करते थे तो एक partner जब चला जाएगा तो क्या उसको भी अब देना पड़ेगा आगले साल से हमें नहीं, next year से जब भी होगा तो next year से कौन बाटेंगे आपस में X और Y तो X और Y बाटेंगे पहले किस ratio में बाटते थे अब बस ratio बदल जाएगा इनका ठीक है ना, ratio बदल जाएगा इस case के अंदर, तो हमें इस chapter में क्या क्या सीखना है, सबसे पहला concept हमें सीखना है ratio के ratio का क्या treatment रहेगा, ratio कैसे होगा, और ratio देखना इतना आसान है ना मैं ratio बोलूँगा खतम, आप बोलो कि कब हुआ खतम इस तरीके से है, मैं अभी ratio लिखूँगा और मैं बोलूँगा ratio हो गया खतम और आपको पता भी नहीं चलेगा लेकिन याद रखना है, treatment of goodwill भी बहुत आसान इसमें कोई इतना concept नहीं है मैं कह रहा हूँ, second term का slavis ना बहुत आसान है, scoring है second term एक तरीके से माल लो revaluation account मैं दुबारा पूरा कराऊंगा, लेकिन कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि हमने पहले जो करा था क्या उससे different है, बिल्कुल different नहीं है same वही है, लेकिन मैं पूरा दुबारा कराऊंगा term 2 के अंदर balance, revaluation account, partners, capital balance sheet क्या ये change होगा, बिल्कुल वही है जो admission of partner में था, लेकिन मैं पूरा दुबारा कराऊंगा, मैंने बोला जब starting में, कि भाई, मैं ये मानके चलूँगा, किसी को नहीं आता, तो मैं तो पूरा ही लेके चलूँगा, simple सी बात है ना तो retirement का मतलब हमने अभी समझा कि retirement का concept क्या है अब retirement में सबसे पहले देखो हमें ratio सीखना है, मैंने कहा ratio इतना असान है, कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि ratio कैसे खतम हो गया, तो ratio के कुछ types हैं, तीन type के basically ratio है अब question आएगा, सर अभी तो कह रहे थे कि बिल्कुल simple है, तो इसमें भी तीन type हो गए कि अंदर बिल्कुल इसके अंदर तीन type है, और वो type देखना है, इसे मैं एक बार हटा देता हूँ पहले type को तो आप देखते रह जाओगे इसके अंदर पता ही क्या होता है एक ratio और भी आएगा gaining ratio, पहले sacrificing ratio निकालते थे अब gaining ratio की बात करेंगे case number one simple और ये इतना simple है न के simple के नाम पे भी कलंग के एक तरीके से है simple देखो मान लेते हैं x, y और z partner है, ratio है 1 is to 1 is to 1 या आप बोलोगे थोड़ा muscle ratio ले लो तो वो ले लेते हैं 2 is to 3 is to 5 ले लिया muscle ratio अब इसमें से retirement करेंगे एक partner को ठीक है ना, किसको retirement करना चाहते हैं, मान लेते हैं के z को कर दे या y को कर दे एक एक करके तीनों को कर देंगे, ठीक है पहले z को कर देते हैं, है ना अब बोला गया find new ratio अच्छा new ratio निकालना है new ratio आएगा 2 is to 3 z गया तो हटा दो इससे new ratio निकल गया, अब कुछ नहीं करना इसके अंदर, कोई बच्चा बोलता है sir, y जाएगा तो क्या होगा अगर y जाएगा, तो new ratio क्या होगा हमारा, 2 is to 5 निकल गया, जी new ratio तीसरा मान लो बोलता है, sir, x गया तो तो new ratio x गया तो क्या आएगा, 3 is to 5 जी पहला case खतम, इसमें और ज़्यादा कोई हाथ पैर नी मारना अब किसी बच्चे को लग सकता है कि इतनी जल्दी कैसे खतम हो रहा है ये ठीक है, तो एज ये भाई second term इतना आसान है ने scoring subject है, इसके अंदर आप जितना effort लगाओगे simple है और इतना calculative नहीं है, जितना first term था हमारा second term easy है new ratio निकल गया, अब दूसरी बात मुद्दे की बात करते है, एक ratio हमारा पता है कौन सा होता है, gaining ratio gaining ratio क्या होता है, जब मैं आऊंगा तो कौन के साथ समझाऊँगा, पहले पहला case समझ में आगया simple वाला examiner आपको पता है कब परेशान कर सकता है simple वाले में, आपको बोले कि आपका ratio हम ऐसे नहीं देंगे x, y और z अगर है, तो ratio देंगे हम 1 by 5 या हम आपको देंगे 1 by 3 और 1 by 3 और 1 by 3 अब बताओ, z गया तो कितना बचा तो simple सी बात है, 3, 3 करके नीचे बस डराया जा रहा है और कोई roll नहीं है तो यानि अगर z जाएगा तो 1 is to 1 बचाना denominator में अगर change कर देता है तो वो एक छोटी सी बात हमें पता होना चाहिए कि denominator में हम सबको same करके simple एक ratio में convert करते हैं, फिर जो जा रहा है निकाल दो बागी का नया ratio हो गया तो हमने new ratio निकालना पहला case सीख लिया second case में देखते हैं case second में when one partner मैं कहता हूँ one partner acquire और simple बोलू तो जब एक partner जाता है न तो एक partner में भी लालची हो सकता है इसमें अब लालची कैसे मान लेते हैं X है Y है और Z है अब इसमें से Z जो जाएगा तो Z अपने साथ क्या लेके जाएगा capital Z अपने साथ क्या लेके जाएगा goodwill premium अब यहां premium ना बोले हम goodwill ही बोल देते हैं भी ठीक है वैसे premium भी चल जाएगा goodwill लेके जाएगा अब X और Y है remaining partner अब remaining partner की हम बात करें तो इनका ratio मैं अगर मानू तो मान लेतने 2 इस्टू 3 इस्टू 2 इस्टू 3 इस्टू 4 या 5 मान लेता है ठीक है 2 इस्टू 3 इस्टू 5 हमारा एक old ratio है अब मुद्दे की बात करते हैं sir old ratio है यह जो Y है ना यह थोड़ा सा लालची है यह मान लो यह जो है हमारा वो थोड़ा सा लालची है और साथ के साथ पैसे वाला भी है इसने कहा के Z जा रहा है ना तो यह मैं ratio एक काम करता हूं 1 इस्टू 1 मानता हूं जल्दी समझ में आएगा और पहले 90,000 को अगर मैं बाटू 90,000 को तो बताओ कितने कितने बाटेंगे अब यहाँ पर दिमाग लगाया इसने Z बोलता है XY सोसता है यार Z चले जाएगा तो Z के जो पैसे देने रहते होंगे वो तो बचेगा ही अब फ़र्म को तो क्यों ना यह वाला भी मैं अपने में मिला लू लाके यानि भाई तू 30 ले रहा है ना तू 30 ले तू 30 के लाइक है मेरे को 60 दियो अगली बार से बोला भाई तिर को 60 क्यों दिया जाएगा बोला जाएगा कि उसको जो पैसे दिये जा रहे है ना मेरे पास बहुत पैसा है मैं अपने घर से लाके दे दे ताँ यानि मेरी capital बढ़ा दे उसके रहते रहते जितनी capital थी उतनी capital ही रख मेरी capital बढ़ा दे और premium भी मैं इसको payment कर दूँगा तो जो इसको हिस्सा मिला करता था वो हिस्सा किसे दे दे तो जब ऐसा हो जाएगा तो अगली बार जब 90,000 का profit होगा तो इसको कितना मिलेगा 30 और इसक जा रहा होगा उसके हिस्से को जो partner require करता है वो add हो जाएगा इसी case के अंदर मान लेते हैं के z partner retiring था और require कोन कर रहा था सारा का सारा y acquire कर रहा था तो ऐसे case में new profit sharing ratio क्या होगा हमारा x का x के share पे कोई फरक नहीं पड़ेगा वो तो बोलेगा पहले भी जो था अब भी वही है 1 by 3 चीक है ना और y का share क्या होगा y बोलेगा पहले 1 by 3 था और मैंने 1 by 3 अपने में मिला लिया यानि 2 by ratio new क्या हो गया आप वैसे भी सोचो profit के point of view भी सोचो इसको 60 मिल रहा था इसको 30 मिल रहा था तो ratio क्या बन रहा था हमारा 1 is to 2 ही तो बन रहा था हमारा तो same ये बन गया second case खतम यानि इसके अंदर कोई भी partner आपका acquire कर सकता है may be possible है के z के हिस्से को x ले ले और may be possible है z के हिस्से को कौन ले ले तो हमें क्या करना है पुराने आले partner का जो नहीं ले रहा जो थोड़ा सा मानलो गरीब partner है उस partner को कुछ नहीं करना वो तो बिचारा जितना पहले था उतना ही जो partner require कर रहा है उसमें उसके ratio को simple जोड़ देना है बस कोई दिक्कत इसमें second case हमारा यहां complete होता है यहां तक कोई दिक्कत आपको अब third case की हम बात करेंगे case number हमारा एक three है case number three में क्या है कि अब दोनों अगर एक को यह वैसे देखो simple सी बात है कि एक अगर देखेगा कि यार y को तो 60 मिलने लग जया मुझे 30 मिल रहा है तो कहीं ना कहीं इसके मन के अंदर एक बात आएगी कि मैं भी थोड़े पैसे मिला देता तो मेरा भी हिस्सा थोड़े क्या होता बढ़ जाता तो x ऐसा थोड़ी बोल सकता है तू नहीं मिलाएगा पैसे दोनों पार्टनर है अगर x ने ऐसे बोल दिया कि अगर y ने बोल दिया कि तू पैसे नहीं मिलाएगा सारा मैं मिलाओगा तो उसी दिन और इसको कितना मिलेगा रेशो क्या हो जाएगा 1 इस टू 1 हो जाएगा और ऐसा भी हो सकता है कि वे एक काम कर आधा नहीं, 80% तू ले ले 20% मैं ले लेता हूँ उसका हिस्सा तो 20 इसमें जूड जाएगा और 80 इसमें जूड जाएगा ठीक है न तो देखो पहला केस था कि जो पार्टनर कोई जा रहा है तो बाकी के दो पार्टनर ने एक तरीके से मौन रखा हुआ है उसे कुछ मतलब नहीं है जा रह हो गया और तीसरा केस क्या बन रहा है यहां पे सोचो कि जब कोई पार्टनर जा रहा है तो ऐसे सिच्च्वेशन में कौन एक वाईर करने को तयार है बचे हुए रिमेदिंग पार्टनर मेरे एक्जांपल में दो है तो आप तो दो ही बोलोगे न मैं काऊंगा बचे हुए remaining partner बताईए कोई दिक्कत यहां तक कोई दिक्कत यहां तक है तो बताईए तो एक बार फटा फट से मैं तीसरे case को यहां पर थोड़ा explain कर देता हूं तीसरे case को explain कर देता हूं third case देखिए आपको देखिए noting करेंगे न तो कैसे noting करना है सबसे पहले कोई simple सा case है फिर book का भी question करेंगे noting कैसे करना है आपने अच्छे से noting करना है step by step पहले आप simple वाला लिखना उसके example फिर जो मैं बता रहा हूं acquire वाला और यहां पर acquire की मैं बात करूँ न one partner इसलिए मैंने लिखा when one partner require अब दूसरा वाला जो case होगा न when और remaining partner all acquire जब remaining partner है वो acquire करेगा when remaining remaining partner acquire अब देखिए मान लेते हैं x है y है और z है ठीक है ratio थोड़ा difficult रख लेते हैं ठीक है अब एक partner जा रहा है कौन जा रहा है z अब z के हिस्से जो भी z का shares है उसको x और y दोनों acquire करना चाहता है अब ऐसा भी हो सकता है बराबर बराबर तो बराबर बराबर बोले तो मतलब 1 is to 1 1 is to 1 और ऐसा भी बोल सकता है कि भाई तू 30% मैं 70% तो 3 is to 7 बोल सकता है 280% मैं 20% 2 is to 8 है ना तो मैं यहाँ पर 1 is to 1 की जगह पर थोड़ा ratio बदल दू मैं बोल देता हूं 3 is to 5 भी तो हो सकता है फिर 3 is to 5 तो मुद्दे की बात क्या है भाई 3 partner थे एक partner retire हो गया कौन हो गया Z और Z के हिस्से को कौन acquire कर रहा है X और Y किस percentage में 3 is to 5 के percentage में तो पहले तो यह देख ले कि X कितना लेगा और फिर यह देख ले Y कितना लेगा तो यहाँ पर मैं लिख देता हूं कि X taken तो X कितना लेगा Z का हिस्सा तो Z का भाई पहले से क्या है हमारा 5 by 10 उसका कितना 3 by 8 यानि 15 by 80 समझ रहे हो यानि 15 by 80 सीधा उठा के X में जोड़ देना है इसके बाद Y क्या लेगा Y taken किस से करेगा भाई Y भी taken उसी से करेगा Z से ही Z से क्या था 5 by 10 तो था उसका क्या लेगा 5 by 8 समझ में आ रहे है न 25 बटे में 80 25 by 80 समझ में आ रहे है यहां था ठीक है मैं इस साइट थोड़ा करता हूँ इसको ठीक है न यहां मैं कर रहा हूँ अब X का share क्या होगा Y का देखो very simple X का पहले कितना था पता कर ये 3 by 10 Y का पहली कितना 2 by 10 इसमें जोड़ देंगे जो वो require कर रहे है X कितना require कर रहे है बताओ 15 by 80 और 25 by 80 अब यहां पर ratio निकालेंगे तो LCM आ जाएगा 80 और उपर अगर solve करते हैं तो 24 plus 15 और यहां पर LCM देखो यह LCM बगरे तो आपको आता ही है न यहां पर 16 plus में 25 तो यह कितना हो जाएगा 24 plus में 15 39 और यह क्या आ जाएगा 16 41 यह गलत तो नहीं जोड़ दिया मैंने सही जोड़ है न 41 by तो new ratio is 39 is to 41 सही ratio जोड़ा हुआ है new ratio क्या है 39 is to 41 बताइए कोई doubt यहां तक कोई doubt clear है ratio खतम यानि इससे उपर कोई concept नहीं है वैसे पहले वाले में तो यह था surrender, require, फिर पता नहीं क्या क्या था admission में यहां पर यही तीन concept है ratio खतम पहले वाला तो simple है कुछ भी नहीं है ratio बड़ा simple सा है और आप समझ सकते हो कि exam में examiner ऐसा question दे सकता है क्या नहीं देगा exam में या तो यह वाला type देगा examiner या दूसरे वाला type देगा ठीक है, दो type है अब फटा फट से एक बार आप note करिए फिर इसके बाद पता है हम क्या करेंगे इसके बाद हम करेंगे कुछ बुक्के question और gaining ratio बुक्के question और एक concept है gaining ratio इससे साफ साफ note करना है बस noting proper करोगे कोई दिक्कत नहीं होगे note करिए फटा फट कि मान लेते हैं gaining ratio देखते हैं जब भी कोई partner चला गया तो आपने पहले वाले example में देखा के भाई एक partner के जाने के वज़े से बाकी दो का फाइदा हो गया पहले वो बाट 30,000 उसको मिलता था उसका भी profit इसको मिलने लग गया तो gaining का मतलब है कि हमारा sacrificing में क्या था old ratio minus new gaining में हमारा formula अगर मैं कहूं gaining ratio का gaining ratio sir gaining ratio क्या होता है new ratio minus में old ratio new ratio minus में old ratio अब new ratio कैसे निकलेगा मुझे नहीं समझाना ठीक है old ratio कैसे निकलेगा वो निकालना थोड़ी है देई रखा है और question नहीं देता तो one is to one मान लेते हैं है ना तो old ratio भी हो गया अब देखो new हमें निकालना आ गया old हा गया इन दोनों को minus करेंगे तो हमारा gaining ratio आ जाएगा अब कुछ trick में बता देता हूँ कि अब trick का वैसे काम नहीं है second term में second term में tick लगाने लगे तो option नहीं है पूरा solve करना पड़ेगा लेकिन फिर भी आपका answer कैसे accurate होगा ये तो जानना जरूरी है पहले वाले case में new ratio ही gaining ratio होगा इस वाले case में new ratio ही क्या बनेगा हमारा gaining ratio ठीक है ना दूसरे वाले case में acquire जिसने किया था उसी के हिस्से में सारा जाएगा है यानि 0 is to 1 आ जाएगा या आपका 1 आपका 0 is to 1 भी आ सकता है 1 is to 0 भी आ सकता है इस case में तो सबसे जादा benefit किसने लिया था सारा इसी ने लिया था इसने तो लिया ही नी benefit तो इसका 0 आ जाएगा बाकी इसका आ जाएगा ठीक है तीसरे वाले case के अंदर दोनों ने benefit उठाया है दोनों ने मज़े लिया है इसमें profit के तो इस situation में कैसे कैसे तो इसी ratio में आएगा gaining ratio ये होगा समझे हाँ तो उसी ratio में तो benefit मिल रहा है उसको तो gain का मतलब भाई जितना मुझे extra मिल रहा है वही part क्या है हमारा gain पहले वाले case में कुछ नहीं बताएग तो दोनों को मिला तो new ratio बन गया दूसरे वाले में एक partner रह रहा था तो एक partner से तीसरे वाले case में जितना जितना हिस्सा दोनों ने लिया वही part क्या माना जाएगा हमारा gaining ratio अब gaining ratio निकालना कैसे है ये वाला note कर लिया है आपने तो मैं इसको erase कर देता हूँ एक का मैं gaining ratio निकाल कर प्रूफ भी कर देता हूँ चलिए मान लेतने के इस वाले case में आपने बताया के सर new ratio क्या है 1 is to 1 है ठीक है यहाँ पर मान लेतने Z जा रहा है या gaining ratio का formula यह है यहाँ ध्यान से देखिए मैं इसके लिए निकाल रहा है ठीक है new ratio 3 is to sorry 2 is to 3 यानि 2 is to 3 retire कौन हो रहा है Z formula क्या कहता है gaining ratio का new ratio minus old ratio तो gaining ratio निकलेगा किसका X और Y का तो X का new ratio क्या बनता है हमारा 3 by 5 Y का ratio क्या बनता है हमारा नहीं 2 by 5 बनेगा और इसका क्या बनेगा 3 by 5 अब minus करो तो पुराने वाला इसका पहले कितना हुआ करता था 2 by 10 और इसका कितना हुआ करता था 3 by 10 इसको अगर हम solve करते हैं तो LCM आ जाएगा हमारा 10 और यह 4 minus 2 divided by 10 और यहाँ पर LCM 10 यानि आपका आजाएगा 6 minus 3 तो मैंने भी तो यही बोला ना कि जो new ratio होगा वही क्या बन जाएगा तो देखो new ratio भी हमारा क्या था 2 is 2 और old ratio और हमारा gaining ratio भी क्या आया Sir, gaining ratio निकाल क्यू रहे है जैसे तो निकालने का सरिफ एक ही मुद्दा होता एक ही purpose होता goodwill को बाटना सेम यहाँ premium जब उसको देंगे न तो उस premium को देंगे तो पहले जब वो premium लाता था तो दोनों मिलके बाट लेते थे अब जब वो जाएगा तो दोनों मिलके premium देंगे उसको लेकिन किस ratio में देंगे? gaining ratio में तो मैं treatment of goodwill पर आऊँगा तो पहले यह देखो ratio का पूरा concept होगे हमारा खतम नोटिंग कर लिया हो तो एक दो question book का भी देख लेते हैं आपके book में यह है chapter number 6 और book reference में जो बच्चा है book कौन सा लेगा मैं अगर बोलू तो सबको पता ही है के में लिए टी-एस ग्रेवाल बुक का ही है प्रेक्टिकल करेंगे इसमें से भी कुछ पार्ट कटा हुआ है adjusted capital का वो नहीं करेंगे जितना पार्ट हमारा admission में कटा था उतना इसमें भी काटा हुआ है मिटा दू इसे अब ये सब तो मिटा देता हूँ मैं सरफ question question की बात करूँगा है ना सबने note कर लिया ना जिसने note नहीं किया application में भी आपको live class के अंदर मिल जाएगा note जरूर कर ले ना कुछ भी काम ना pendency मत छोड़ना कल के उपर छोड़ोगे ना तो आपने first term में नतीजा खुद देख रखा है कि क्या हुआ था और वो कहानी दुबारा repeat मत करना एक बार को exam में जब बैठे होगे नो तो ये जरूर कसम खा रहे होगे के second term में तो ऐसा करेंगे इस बार के सब देखते रह जाएंगे हमीं top रहेंगे second term में बागे सब पीछे रहेगा जब हमारा paper बेकार जाता है second term में exam hall में होता है सब के मन में यही भावना आता है लेकिन exam के 10 दिन बाद ऐसा लगता है कि याद ही रहता है क्या कसम खाई थी मैंने पहले term के अंदर दूसरे term में तो वो कसम जो खाई थी ना exam के time पे वो पूरा continue हर daily आपको remind रखना है question number one question number one one क्या कहता है G, R, G गीता, राधा, एंड, ग्रव G, R, और G देखो examiner आपको डराना चाहता है बोलना चाहता है इसका ratio one by two है और two by और और कहता है कि new ratio निकालिए अगर यह retire हो जाए तो सबसे पहले तो हम ratio को simplify कर लेते हैं simplify कैसे करें? denominator में same कर देंगे तो denominator में same करने के लिए हमें 10 कर दें तो यहां आजाएगा हमारा into में 5 into 2 यानि सही से ratio देखा जाए तो यह दे रखा है 5 बोला यह चले गया भाई हटा दे तू चले गया 4 है? यह क्यों 4 होगा? अच्छा है यह 4 होगा ठीक है न? एक चला गया कोई बात ने तू चला जाए नियू रेशो हमने निकाल लिया ठीक है? नियू रेशो आ गया इसमें अगर एक जाम में एक नंबर आते है तो हम यही कर सकते हैं इससे जादा कुछ है नहीं और कुछ लिखने वाला भी नहीं है remaining वगएरा करना इतना ही है second question देखते हैं हमने ये question number first किया आपके book का अब practical problem second देखिए second question में कहता है x, y, z partner ये भी ऐसा ही है मुझे तो लगता नहीं कि मुझे करना चाहिए कर लोगे ये तो अब 1 by 2, 3 by 2, 1 by 5 calculate gaining ratio जब y चले गया बीच वाले partner को भीजना चाहता है तो भाई जब बीच वाला चले जाएगा तो हमें नहीं पता के new ratio कैसे आएगा simple एक को अटा दो आप अब आगे बात करते हैं हमारा अब 3 question में देखते है 3 question में कहता है सिभ, Mohan और हरी, 3 partner है question 3 Mohan और हरी, 3 partner है ratio क्या है 5 is to 5 is to 4 ठीक है न 5, 5, 4 कहता है कि Mohan retire हो रहा है ठीक है भाई, Mohan जा रहा है ये बीच वाला partner जा रहा है इसमार और कहता है कि इसका जो share है his were divided equally और ये दोनों बोलते हैं कि हम ना इसके हिस्से को ना हम भी ले लेंगे और हम भी लेंगे equally, यानि 1 is to 1 में ठीक है ना यानि 1 is to 1 में तो simple सी बात है पहले हम ये चेक कर लें कि S कितना taken करेगा X, S taken from M M से कितना लेगा M का हिस्सा है 5 by 14 into में 1 by 2 यानि 5 by 28, same हम देखेंगे H taken from M 4 by 14 into 1 by 2 क्या हैगा अब हमें किसका निकालना है S का भी निकालना है और H का तो S का new share क्या होगा S का new share होगा 5 by 14 और इसमें जोड देंगे 5 by 28 और ऐसे हम दूसरा देखें किसका H का new share तो इसका H का था 4 by 14 और जिसको समझ में नहीं आ रहा बीच में टोक देना मैं बता दूँआ जिसको समझ में नहीं आ रहा वो बताना जरूर अब क्या हरी का क्या रेशो 5 by 14 है 5 5 4 सही तो लिखा है यह 4 by 28 गुना किया मैंने और 5 by 28 ठीक है अब यहां LCM 28 10 प्लस में 5 और यहां LCM 28 क्या आ जाएगा 2 से गुना करेंगे 8 तो यह आ जाएगा हमारा 15 बटे 28 और यह आ जाएगा हमारा तो रेशो तो पता चल गया यानि 15 बारा है और काट के करना चाहते हो तो 3 से आपका यह कट जाएगा तो 5 इस टू 4 आ जाएगा 13 आ यह वाला तो यह हरी में 5 क्यूं आएगा एक मिट चाह अच्छा अच्छा यह वाला 5 आएगा मैंने यहां गलती कर दी क्योंकि यहां मोहन का लिखना था यह वाला 5 आएगा तो जी यहां पे जब 5 आएगा तो बिलकुल सही जबाब हो जाएगा फिर तो यह क्या आ जाएगा हमारा 5 आने के बाद यह भी 5 हो जाएगा तो 5 और यह 8 13 आ जाएगा हाँ जी यही ratio रहेगा कोई दिक्कत अब अगला question कहता है PQR partner इसी का B part है PQR partner sharing profit 451 P retire इसमें भी मुझे करने की कोई अवशक्ता नहीं है Question number 3 के बाद 4 4 में again यह क्या कहता है कि 1 is to 2 के ratio में एक्वाइर होगा यह भी हो जाएगा 5 question में क्या कहता है कि फिर से 2 is to 1 में यानि देखो घुमा फिरा के जो हमने 3rd case किया था वो इसी बेस पर question रहेगा आपका तो इसके अंदर आप Magli class में doubt भी लूँगा आपने इसमें question 12 तक करना है total total 12 एक से लेके आपने अगर यह concept ध्यान से समझा है और सोचा है अगर समझ में भी आ गया है तो एक से 12 तक question कर सकते हो और फिर मैं next class के अंदर इसके doubt लूँगा पहले फिर आगे चलेंगे चक्टर में किसी को अभी भी doubt है तो पूछ सकते हैं है किसी को doubt? नहीं? note करिए फटा फट